नमस्कार लर्नर्स, मैं डॉक्टर रुचि पांडे, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के रसायन विभाग से आज आपके लिए 22 अप्रैल को जो हम अर्थ दिवस मनाते हैं, उसके विषय में कुछ जानकारियाँ देने के लिए आई हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हर साल 22 अप्रैल को विश्व स्तर पर पृथ्वी दिवस यानी कि अर्थ डे मनाया जाता है। यह दिन पर्यावरण संरक्षण के बारे में लोगों को जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। इसकी पहल सन 1970 में हुई थी, जिसके बाद से लगभग एक से ज़्यादा देश इस देश को एक से ज़्यादा देश इस दिन को मनाते हैं। वास्तविकता में अगर माने तो अर्थ डे की शुरुआत अमेरिका सीनेटर गेलार्ड नेल्सन द्वारा की गई थी, जिन्होंने पर्यावरण की शिक्षा देने में सहयोग किया था। हर साल यह खास दिन अलग अलग तरीके से अलग अलग थीम के साथ मनाया जाता है। जैसे कि इस साल अर्थात 2024 के लिए विश्व पृथ्वी दिवस की जो थीम है, ग्रह बनाम प्लास्टिक यानी कि प्लेनेट वर्सेस प्लास्टिक है। यह शक्तिशाली विषय हमारे ग्रह और उसके निवासियों पर प्लास्टिक के प्रदूषण के प्रभाव तथा परिणामों के बारे में जागरूकता बढ़ाने पर केंद्रित है। इसका मुख्य उद्देश्य प्लास्टिक के उपयोग और उत्पाद को भारी रूप से कम करने तथा वैश्विक आंदोलन को प्रेरित करना है। बहुत से अर्थ डे यानी कि पृथ्वी दिवस के आधिकारिक आयोजन प्लास्टिक मुक्त भविष्य प्राप्त करने तथा अंतिम लक्ष्य के साथ 2024 अर्थात बहुत से पृथ्वी दिवस आधिकारिक आयोजन प्लास्टिक मुक्त भविष्य प्राप्त करने के साथ अंतिम लक्ष्य से 2040 तक सभी प्लास्टिक के उत्पाद को 60 प्रतिशत तक कमी करने पर ज़ोर दे रहा है। कहने का मतलब यह है कि अर्थ डे का जो इस बार विषय बनाया गया है, यानी कि जो इसकी थीम है, उसका मेन मोटो यह है, मेन उद्देश्य यह है कि 2040 तक 60 प्रतिशत तक जो प्लास्टिक जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, वो क्या हो जाए, नष्ट हो जाए, हम उसका उपयोग करना बंद कर दें। तो ऐसा तो नहीं है कि हम एक ही दिन में सारे प्लास्टिक का यूज़ करना बंद कर देंगे। उसके लिए हमें खुद अपने मन से सशक्त होना बहुत ज़रूरी है। तो हम इस प्लास्टिक का धीरे धीरे उपयोग कम करने, करेंगे तो धीरे धीरे कम करेंगे तो हमारे साथ धीरे धीरे अन्य लोग भी हमें देखा देखी कम करेंगे और इस प्लास्टिक का उपयोग हमारा कम हो जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि प्लास्टिक के अलावा हमारे पास कोई उपाय नहीं है। प्लास्टिक को रिप्लेस करके यूज एंड थ्रो वाली प्लास्टिक आ गई है, आप उस प्लास्टिक का ना उपयोग करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। तो प्रश्न उठता है कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो आपको मैंने बता ही दिया कि पृथ्वी दिवस यानी कि अर्थ डे 24 अप्रैल को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य पर्यावरण के लिए लोगों को संवेदनशील और जागरूक बनाना है। इस दिन दुनिया भर में पर्यावरण संरक्षण के लिए समर्थन प्रदर्शित करने हेतु आयोजन किया जाता है। यह तारीख मुख्यतः जो है उत्तरी गोलार्ध में बसंत और दक्षिणी गोलार्ध में शरद का मौसम का प्रतीक होती है। दुनिया भर में साल में दो दिन पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। 21 मार्च को बनाए जाने वाले इंटरनेशनल अर्थ डे को संयुक्त राष्ट्र का समर्थन हासिल है, लेकिन इसका वैज्ञानिक तथा पर्यावरण संबंधी महत्व ही है। लेकिन 22 अप्रैल को मनाए जाने वाले अर्थ डे का सामाजिक तथा राजनीतिक महत्व भी है। इसलिए दुनिया के अधिकांशतः देश 22 अप्रैल को ही वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाते हैं। साल 1970 में विश्व पृथ्वी दिवस को एक वार्षिक कार्यक्रम के रूप में मनाना शुरू हुआ था। इस, इसके मुद्दों को सुलझाने के द्वारा पर्यावरणीय सुरक्षा का बेहतर ध्यान देने के लिए राष्ट्रीय समर्थन प्राप्त करने के लिए इस दिन की शुरुआत की गई। इसकी स्थापना अमेरिकी सीनेटर जॉरांड नेल्सन ने 1970 में पर्यावरणीय शिक्षा के रूप में की थी। सीनेट नेल्सन ने पर्यावरण को एक राष्ट्रीय एजेंडा के रूप में जोड़ने के लिए राष्ट्रव्यापी पर्यावरण विरोध का प्रस्ताव भी दी। परंतु पर्यावरण सक्रियता की जब बात होती है तो जूलियन कोनिन का योगदान भुलाया नहीं जा सकता, क्योंकि उन्होंने पृथ्वी संरक्षण के लिए कई प्राथमिक और महत्वपूर्ण कार्य किए, जिसे उन्होंने अपने संपूर्ण कार्यकाल के दौरान प्रबल समर्थन दिया। और जो पृथ्वी दिवस यानी कि जो अर्थ डे शब्द है, उन्होंने ही पहली बार इसको दिया था। यही कारण है कि 1970 के बाद पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाए जाने लगा। 22 अप्रैल 1970 को आयोजित पहले अर्थ दिवस में 20 मिलियन अमेरिकी लोगों ने भाग लिया, जिससे हर समाज, वर्ग और क्षेत्र के लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। ये दिवस आधुनिक समय के समय पर्यावरण आंदोलन में बदल गया और लोग इससे जागरूक होने लगे, जो कि इस नाजुक धरती को किस तरह से बचा सकते हैं, इस पर वो जागरूकता अभियान चलाने लगे। विश्व पृथ्वी दिवस पर्यावरण संरक्षण प्रदान करने के लिए और सारी दुनिया में सहयोग और समर्थन प्रदान करने के लिए विश्व रूप से मनाया जाता है। ये तो हमें पता चल गया कि पर्यावरण दिवस क्यों मनाया जाता है, लेकिन इसका महत्व क्या है? आपको पता ही है जैसे कि इस समय पर्यावरण में होने वाली सबसे बड़ी समस्या जो है वो है प्रदूषण, और प्रदूषण का प्रमुख कारण जो माना जा रहा है वो क्या है? प्लास्टिक माना जा रहा है। तो इसीलिए इस बेस को रखते हुए इस साल की जो थीम है वो रखी गई है प्लेनेट वर्सेस प्लास्टिक। तो विश्व में बढ़ती जनसंख्या तथा औद्योगिकरण के एक नए नए खतरे पैदा हो रहे हैं। रोजाना घटती हरियाली व बढ़ते पर्यावरण प्रदूषण के प्रदूषण से प्रकृति का मौसम चक्र भी अनियमित होता जा रहा है। जैसे कि इस साल ही दिखाई दे रहा है, बहुत जल्दी गर्मी स्टार्ट हो गई। अगर समय रहते कोई उपाय नहीं किए गए तो यह समस्या बहुत बड़ा विकराल रूप धारण कर सकती है। इसलिए हमें पृथ्वी को बचाने के लिए भागीदारी करनी होगी। अगर पृथ्वी को बचाने के लिए हम भागीदारी नहीं करेंगे तो हमारी पृथ्वी नष्ट होने की तरफ को बढ़ती जा रही है।
पृथ्वी दिवस मनाने का जो मुख्य उद्देश्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पर्यावरण संरक्षण के लिए जागरूक रहे, पर्यावरण प्रेमी बने और अपने स्तर पर सब कोशिश करते रहे, किसी एक का सहारा ना ले, अपने स्तर पर सबकी कोशिशें बनती रहे। किंतु यह यह नहीं कहते कि हम हमारे एक करने से कुछ होगा, किसी परंतु किसी एक व्यक्ति, संस्था या समाज के चिंतित होने से यह कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर सब योगदान देंगे, सब अपने अपने स्तर से योगदान देंगे, तो हमारी जो ये समस्या है पृथ्वी को बचाने की, पृथ्वी जो खतरे में आ गई है, इसको बचाने की समय समस्या है एक, उस पर थोड़ा बहुत निदान किया जा सकता है। क्योंकि हम जानते हैं कि पृथ्वी एक मात्र ऐसा ग्रह है जो प्राणी मात्र के रहने के लिए उत्तम है, लेकिन इस धरती पर मंडरा रहा खतरा पूरी दुनिया के लिए चिंता का विषय है। मनुष्य ज़्यादा से ज़्यादा सुख साधन, विलासिता और आधुनिक दौर में आगे बढ़ते ही जा रहा है और इस आगे बढ़ने की होड़ में वो क्या कर रहा है, पृथ्वी के लिए संकट पैदा कर रहा है। जी हाँ, हमने तमाम ऐसे साधन पैदा कर लिए हैं जो पृथ्वी के लिए खतरनाक है, जो पृथ्वी के लिए हानिकारक है। हमारे लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है, लेकिन वो हमारी पृथ्वी के लिए, हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है, हानिकारक है। तो आज कुछ इस विषय पर डिस्कस करते हैं कि आखिर वे कौन-कौन से परिस्थितियाँ हैं जो पृथ्वी के लिए क्या है, खतरे का कारण बनी है, जिसमें हम सबसे पहले लेके चलेंगे ग्लोबल वार्मिंग। सभी जानते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग इस समय की सबसे बड़ी समस्या है। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या है, धरती का मौसम बदल रहा है। हम जानते हैं अगर हिमालय और धरती के अन्य ग्लेशियर तापमान के कारण पिघलने लग रहे हैं तो धीरे-धीरे हमारी जो पृथ्वी है, हमारी जो धरती है, वो समुद्र में समा जाएगी। हिमालय ग्लेशियर को लेकर संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में एक अध्ययन कराया गया था। इस अध्ययन में यह चेतावनी दी गई है कि ग्लोबल वार्मिंग अगर इस तरह से चलती रहेगी, ग्लोबल वार्मिंग इस तरह से बढ़ती रहेगी, तो हिमालय क्षेत्र के लगभग पंद्रह हजार ग्लेशियर और नौ हजार ग्लेशियर लेक, यानी कि जिसे हम हिमताल कहते हैं, वो आधे वर्ष यानी कि 2050 तक लगभग समाप्त हो जाएँगे। अगर ये सब समाप्त हो गए तो हमारे धरती पे बचा क्या, ये सब समाप्त होने की स्थिति पे पहुँच जाएँगे। अर्थात यह अध्ययन यह इस बात की भी पुष्टि करता है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अनुसार ये सब प्रदूषण ग्रीन हाउस गैसेस के कारण होता है। और ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो आपके लिए किस आ, ग्रीन हाउस जो गैसेस जो इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल, वो हमारे क्या है, पर्यावरणीय प्रदूषण का मेन कारण के कारण ये हार्मफुल इफेक्ट हमारी धरती पर पहुंचाती है। तो ये तो पहला था ग्लोबल वार्मिंग, जिसके कारण हमारे पृथ्वी क्या हो रही है, दूषित हो रही है। दूसरा कारण है जनसंख्या वृद्धि।
हम जानते हैं कि पिछले सौ साल में जनसंख्या लगभग दो अरब से बढ़कर सात अरब तक पहुँच गई है। जनसंख्या के बढ़ने के साथ साथ औद्योगिक क्रांति, पृथ्वी में संसाधन की बढ़ोतरी भी हुई है। विकासशील देशों में अब भी जनसंख्या का आकार लगातार बढ़ता जा रहा है और अगर जनसंख्या बढ़ रही है तो ये भी सबको पता है कि संसाधनों की संख्या यानी कि उनकी मांग भी बढ़ती जा रही है। और ये संसाधन बढ़ना भी एक तरह से हमारी धरती धरती के लिए हार्मफुल है, क्योंकि ये संसाधन क्या है, नेचुरली हमारी पृथ्वी को क्या होता है, हार्मफुल इफ़ेक्ट देते हैं। दूसरा कारण है परमाणु हथियार और आतंकवाद। जानकार लोग वैसे चेतावनी दे चुके हैं कि परमाणु और रासायनिक हथियार का आतंकवाद के हाथ लगना दुनिया के लिए सबसे खतरनाक हो है। इस समय होने वाले जितनी भी क्रांतियाँ चल रही हैं, जितने ही भी युद्ध हो रहे हैं, वो क्या है, एक तरह से धरती को क्या कर रहे हैं, एक तरह से प्रभावित ही कर रहे हैं। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान या अन्य को जो तालिबानी देश हैं, ये लगातार दुनिया के लिए खतरे का विषय बनते जा रहे हैं। और ये खतरे का विषय केवल दुनिया के लिए नहीं, ये धरती के लिए भी एक तरह से क्या है, एक सोचने का विषय है कि धरती को किस तरह से ये हार्मफुल इफ़ेक्ट डालते हैं। चौथा है आपका प्लास्टिक का उपयोग। पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने के लिए सबसे बड़ी जो जिम्मेदार है प्लास्टिक है। प्लास्टिक इस समय बहुत बड़ा खतरा बनकर उभर रही है। दिन की शुरुआत से लेकर हम बिस्तर में जाने तक अगर ध्यान से देखें तो हम प्लास्टिक का कितना ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं हमें पता है, फिर भी हम उसका उपयोग कम नहीं कर रहे। तो कहने का मतलब है हमारे आसपास के एटमॉस्फेयर में प्लास्टिक ने एक तरह से कब्जा कर लिया है। आपको पता ही है इस समय मार्केट में कई जगह प्लास्टिक बैन हो गई है, लेकिन लोग फिर फिर छुप छुप के धड़ल से इसको बेच रहे हैं, इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, छुपा छुपा के इसका प्रयोग कर रहे हैं। तो ये आपके हाथ में है कि आप किस तरह से प्लास्टिक को यूज़ कम करें। पूरे विश्व में प्लास्टिक का उपयोग इस कदर बढ़ चुका है कि हर साल पूरे विश्व में इतना प्लास्टिक फेंका जाता है कि इससे पूरी पृथ्वी के चार घेरे बन जाए। समझ रहे हैं आप कि पृथ्वी के चार घेरे बनने लायक हम प्लास्टिक का यूज़ कर रहे हैं और वो हमारे लिए हम सोचते हैं कि बेनिफिशियल है, तो ऐसा तो कभी भी नहीं है, क्योंकि प्लास्टिक की भी किसी के लिए बेनिफिशियल नहीं रही है। तो इसका उपयोग हमें क्या हो रहा है, हमारे लिए हार्मफुल इफ़ेक्ट दे रहा है। नेक्स्ट कारण जो है वह आपका जंगलों का नष्ट होना। सबसे बड़ा प्रमुख कारण जो माना गया है जंगलों का नष्ट होना। इनकी नेचुरल प्राकृतिक रूप से होने वाले जो जंगल है, जो हमें फ्रेश एयर देते हैं, हमारे लिए हमारे लिए जानवरों के लिए, सभी के लिए वेजिटेशन देते हैं, वो उसका कटना, उसका नष्ट होना हमारे लिए बहुत ही हार्मफुल यानी कि धरती के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। एक रिसर्च के दौरान ये सामने आया है कि दुनिया के अधिकांश जंगल खत्म हो गए हैं। पेड़ हमें हमें पता है कि ऑक्सीजन देते हैं, जल को छानते हैं, स्वच्छ वायु देते हैं, खेतों में मिट्टी के कटाव को रोकते हैं, पानी को रोकथाम करते हैं, भोजन देते हैं, या और ये सब कुछ करने के पीछे उनका कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट नहीं होता। और ये सब चीज़ें जो करते हैं वो मुफ़्त में देते हैं। मुफ़्त में अगर हम इन जंगलों का नाश कर रहे हैं तो ये क्या है, हम जंगलों का नाश अपने बेनिफिट के लिए कर रहे हैं। हम सोचते हैं कि हमें इनसे संसाधन प्राप्त होंगे, तो कोशिश करें कि जंगलों के, जंगल को काटना रोके। जंगलों को काटने से हमें क्या होता है? लाभ नहीं होते हैं, हानि होती है। और इसके जंगलों के नाश से पृथ्वी की क्षमता को गंभीर रूप से नष्ट, नष्टता की ओर, आगे की ओर बढ़ता जा रहा है। तो ये तो हमारे मेन कारण थे हमारे पृथ्वी को हार्मफुल इफ़ेक्ट देने वाले, पृथ्वी पर मंडरा रहे खतरे। प्रश्न उठता है कि खतरे तो मैंने बता दिए, लेकिन हम इस पृथ्वी को बचाए कैसे? तो कोशिश करें कि पृथ्वी पर पृथ्वी पर जैसे हम पृथ्वी शब्द लाते हैं तो पृथ्वी शब्द का जो अर्थ है, जिसमें जल, हरियाली, वन्य प्राणी, प्रदूषण और इससे जुड़े अन्य कारक होते हैं। धरती को बचाने से आशय की रक्षा करना है। पहले हम इसके लिए खुद हमें प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि हम जो हार्मफुल इफ़ेक्ट पृथ्वी को देते हैं, उनको हम खुद ही छोड़ेंगे, उनका प्रयोग कम करेंगे, उसके लिए हम पहल करेंगे। हम सब इन दिनों भूमंडल पर बिगड़ती स्थिति को देखकर खुद ही चिंतित है तो हमें इसके लिए क्या करनी चाहिए, पहल करनी चाहिए। तो आइए हम बता, कुछ उन पॉइंटों पर डिस्कस करते हैं जिससे हम धरती को बचाने में शुरुआत कर सके। पृथ्वी के पर्यावरण को बचाने के लिए हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सके तो कम से कम इतना तो कर सकते हैं कि पॉलीथीन का प्रयोग बंद कर दें। सबसे पहला काम हम पॉलीथीन का प्रयोग कम करें। दूसरा, कागज़ का इस्तेमाल करें और रिसाइकलिंग प्रक्रिया को बढ़ावा दें, क्योंकि जितनी ज़्यादा खराब सामग्री रिसाइकलिंग होगी उतनी पृथ्वी का कचरा क्या हो जाएगा, कम होगा। तीसरा, जल संकट आने वाले समय के लिए सबसे बड़ी चिंता के रूप में है। जैसे गर्मियाँ शुरू हो गई है, आपको वैसे ही सुनाई दे रहा होगा, यहाँ जंग पानी की कमी हो गई, सब जगह पानी की कमी होने लगी, तो उसके लिए हमें पेड़ पौधे लगाना बहुत जरूरी है। इसलिए घर में पानी का संरक्षण जरूरी है। बच्चों को पानी बचाने की आदतें सिखाएँ। घर में लगे नलों और नलों और अन्य उपकरणों से पानी बचाने के लिए लोगों को प्रेरित करें। कम से कम केमिकल का इस्तेमाल करें और शरीर या घर या अन्य कार चीज वगैरह चीज़ों को जो धोने के लिए जो केमिकल इस्तेमाल किए जाते हैं उनको नालियों के रास्ते निकाल कर घा या घास के द्वारा सोखने के लिए, आपूर्ति के लिए यूज करें, जो काफी। नेक्स्ट, बिजली बनाने वाले कोयला और प्राकृतिक गैसों को सर्वाधिक इस्तेमाल होता है। हमें बताइए, सर्वाधिक इस्तेमाल इन्हीं का होता है। इन पदार्थों को जलाने से पूरी दुनिया में वायु प्रदूषण बढ़ रहा है। इसलिए कोशिश करें कि कम से कम कोयला वगैरह जो इस तरह के वायु प्रदूषण, कोयला जलाना और जिससे वायु प्रदूषण हो, उनको उनका कम से कम इस्तेमाल करें। घर के बाहर सौर ऊर्जा पर चलने वाली लाइट्स को लगाएँ, जिससे इन बत्तियों का यूज करने से ये सूर्य के प्रकाश में खुद ही रिचार्ज होती है और पॉल्यूशन के लिए पॉल्यूशन को क्या करती है, कम करती है। बचे हुए खाना पीना जूठे आगे चीज़ों को इधर उधर फेंकने से बढ़िया है कि उनको उनको कंपोस्ट करने के लिए कंपोस्ट खाद बनाने की आदत डालें, जिससे ये इनका इस कंपोस्ट खाद का प्रयोग हम बागवानी में कर सकते हैं। आसपास ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ, लोगों को तोहफों में भी पेड़ दें।
प्लास्टिक के हम मटेरियल देते हैं, ज़्यादा बेहतर है कि उसके लोगों को तोहफे में क्या दें, पेड़ दें। और जीव जंतुओं और प्राकृतिक निवास पर स्थल पर रहने वाले जानवरों को ज़्यादा परेशान ना करें, उनको व्यस्त ना करें, उनको एक कोने में रहने दें, उनके आसपास पेड़ वगैरह लगाने की क्या करें, व्यवस्था करें। तो आइए हम प्रतिज्ञा करते हैं कि हम पृथ्वी दिवस को कैसे मनाएँगे। हम नए पौधों का रोपण करेंगे, पुराने सामानों की रिसाइकलिंग करेंगे, जगह जगह सफ़ाई कर, करेंगे और सफ़ाई करने का जिम्मा लेंगे। अपने परिवार के साथ कुछ गतिविधियों में शामिल होंगे, जैसे कि पेड़ पर पक्षी के लिए घोंसला बनाना, पारिस्थितिक तंत्र में, पारिस्थितिक तंत्र में पक्षियों की भूमिका के बारे में जानकारी देना, उस पर चर्चा करना, लोगों को इसके बारे में उसके बेनिफिशियल इफ़ेक्ट को बताना, तथा साथ में पर्यावरण से जुड़ी पेंटिंग, स्लोगन, कविता, डेकोरेशन प्रतियोगिता आगे करवा के उन पर हिस्सा लेके पृथ्वी दिवस को हम सफल बनाने में सहायक हो सकते हैं। तथा साथ ही सबसे पहले लोगों को शिक्षा दें कि पृथ्वी दिवस क्या है और हमें पृथ्वी को ध्यान, पृथ्वी का ध्यान क्यों रखना है। हमें पृथ्वी पर अगर हम ध्यान रखेंगे तो हम इस पृथ्वी पर सुखी रूप से बिना किसी बीमारी के साथ स्वच्छ वायु में, स्वच्छ वायुमंडल में स्वस्थ रूप से रह सकेंगे। अगर हमने खुद ही पहल नहीं करी, हम दूसरों को क्या प्रेरित करेंगे? इसलिए हमें खुद पहले पहल करनी है, फिर लोगों को प्रेरित करना है, ताकि हम इस साल के पृथ्वी दिवस को सफल बना सके और हर साल धीरे धीरे हम कुछ नई गतिविधियों को लेकर धीरे धीरे पृथ्वी में होने वाली समस्याओं को दूर करने में थोड़ी सी कुछ पल तक सहायता दे सके। धन्यवाद।